Welcome to InDepth Pharma. दोस्तों, आज हम एक ऐसी दवा के बारे में जानकारी लेने वाले हैं जो ऐसे लोगों के बहुत काम आ सकती है जिनका हियरिंग लॉस समय के साथ बढ़ता जा रहा है। समय के साथ सुनने की शक्ति में लगातार गिरावट आ रही है। हम वीडियो में आगे बढ़ें, इस दवा के बारे में जानकारी लें। इससे पहले कुछ छोटे छोटे टर्म्स हैं जिन्हें यदि आप अभी समझ लेते हैं तो वीडियो को आगे समझने में आपको आसानी होगी, और यदि ये टर्म्स आपको पता है तो दूसरी स्वास्थ्य समस्याओं को भी समझने में आपको आसानी रहेगी। तो पहला टर्म है mucus. Mucus एक गाढ़ा चिपचिपा पदार्थ होता है जो हमारे शरीर के बहुत से टिश्यूज़ या आंतरिक अंगों को सुरक्षित रखता है, चिकना बनाए रखता है। ठीक उसी तरह जैसा हम किसी सामान, किसी फर्नीचर, किसी लोहे की टेबल पर चिकनाई या फिर ग्रीस या पेंट की कोटिंग करते हैं तो उसमें जंग नहीं लगती। mucus खासकर नाक से लेकर फेफड़ों की लाइनिंग को कवर किए रहता है, जिससे कि नाक के द्वारा जो हम सांस लेते हैं उसमें यदि कोई गंदगी है, कोई धूल है या मिट्टी है या फिर बैक्टीरिया है तो mucus में चिपक जाता है और आंतरिक अंगों तक नहीं पहुंच पाता। लेकिन जब किसी भी ज्ञात या अज्ञात कारणों से यह mucus हमारे शरीर में बहुत अधिक मात्रा में बनने लगता है, तब शरीर खासकर फेफड़ों में जम जाता है, जिससे कि कई समस्याएं पैदा होती हैं, सांस से संबंधित समस्याएं और बॉडी में इन्फ्लेमेशन भी। अब दूसरा टर्म है Mucolytic agent. ये ऐसी दवाएं होती हैं जो mucus को पतला कर देती हैं, जिससे हमारी बॉडी से आसानी से बाहर निकल जाता है और हमारी बॉडी की इन्फ्लेमेशन भी कम हो जाती है। तीसरा टर्म है mucoprotective agent. ये ऐसी दवाएं होती हैं जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन को क्षति से बचाती हैं, खासकर पेट में बनने वाले एसिड से होने वाली क्षति से। तो दोस्तों, यही वो तीन टर्म थे जिन्हें समझना हमारे लिए ज़रूरी था। अब मैं जो दवा आपको बताने वाला हूँ, ये टर्म्स उसकी वर्किंग को समझने में आपकी सहायता करेंगे। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह REBAGEN OTIC CAPSULE है। आप में से कई लोग जानते भी होंगे कि इसके साथ ऑटिक टर्म जुड़ा हुआ है, इसलिए ये सीधे हमारे कानों से संबंधित है। ये दस कैप्सूल का पैक है। इसे मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा मार्केट किया जाता है। इसकी प्राइस लगभग एक सौ अस्सी रुपये है। हालांकि ऑनलाइन वेबसाइट पर इसकी कीमतों में कुछ अंतर भी आ सकता है। अब इसके यूजेस और वर्किंग के बारे में एक साथ बात करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि इसे वो सभी लोग ले सकते हैं जिनका हियरिंग लॉस धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है, खासकर एल्डरली पीपल यानी साठ के ऊपर के लोग, वो लोग जिन्हें प्रेस्बिक्यूसिस यानी कि उम्र से संबंधित हियरिंग लॉस की समस्या है। चलिए अब इसके उपयोगों की जानकारी लेते हैं। तो जैसा कि नाम से ही पता चलता है, ये दवा स्पेशली हियरिंग लॉस को रोकने के लिए उपयोग की जाती है। REBAGEN OTIC CAPSULE तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, N-Acetylcysteine, alpha lipoic acid और Rebamipide Rebagen Otic capsule antioxidants का कॉम्बिनेशन होता है, जो कानों को स्पेशली कॉकलिया और हेयर सेल्स को डैमेज से बचाती है। साथ ही ये कैप्सूल हमारे हेयर सेल्स का preservation भी बढ़ाती है, जिससे कि समय के साथ होने वाली सुनने की शक्ति में कमी की दर घटती जाती है। यानी यदि दो सालों में 10 डेसिबल की दर से सुनने की शक्ति में कमी आ रही थी तो अब ये दो सालों में पाँच या छः डेसिबल की कमी की हो जाएगी, यानी कि केवल पाँच या छः डेसिबल की दर से ही कम होगी। और यदि हम अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखते हैं तो ये दर, यानी कि ये रेट और भी कम हो जाएगा। अब REBAGEN OTIC CAPSULE के कंटेंट्स और यूजेस की बात की जाए तो इसमें N-Acetylcysteine और Alpha lipoic acid होते हैं। ये दोनों ही Antioxidants हैं, जो हमारी body में glutathione का लेवल बढ़ा देते हैं। आप में से कई लोग जानते भी होंगे कि glutathione सबसे शक्तिशाली antioxidant होता है, जो हमारी body में बनने वाले हानिकारक फ्री रेडिकल्स को ख़त्म कर देता है। साथ ही आप जानते ही हैं कि फ्री रेडिकल्स जब भी बनते हैं तो हमारी body inflammatory response देती है, जिससे कि हमारे शरीर के आंतरिक और बाहरी दोनों अंगों को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, खासकर कानों को। इसलिए glutathione इन फ्री रेडिकल्स को कम करके हमारी body को detoxify करता है, जिससे कि कानों को होने वाली क्षति भी कम हो जाती है और साथ ही हमारी हेल्थ भी बेहतर बनी रहती है। इसके अलावा ये जो glutathione है, ये mitochondrial energy का metabolism भी बढ़ा देता है, जिससे कि हमारी body के सेल्स यानी कोशिकाओं को होने वाले नुकसान में काफ़ी कमी आ जाती है। इन दोनों के अलावा इसमें Rebamipide भी होता है, जो कि एक mucoprotective agent है। देखिए, हमारी body में कई तरह से इन्फ्लेमेशन होता है और इसके सबसे बड़े कारणों में से एक है inflammatory cytokines का बनना। इसके कारण हमारे शरीर के हर अंग को कुछ ना कुछ नुकसान ज़रूर पहुंचता है। ऐसे में Rebamipide, जो कि एक mucoprotective agent है, वो हमारी body में घुलनशील mucus की मात्रा को बढ़ा देती है और जो inflammatory cytokines है उनके उत्पादन को अवरुद्ध कर देती है। इससे कानों के साथ ही साथ हमारी पूरी body को फ़ायदा पहुंचता है या जो नुकसान फ्री रेडिकल्स द्वारा हो रहा था उसमें कमी आ जाती है। इस तरह ये दवा हमारे कानों को बचाती है, सुनने की शक्ति और प्रेस्बिक्यूसिस यानी कि उम्र के साथ सुनने की शक्ति में यदि कमी हो रही है तो उसमें भी राहत देती है। तो यही सब इसके कंटेंट्स कंटेंट्स की वर्किंग और इसकी यूजेस है। चलिए दोस्तों, अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की जानकारी भी ले लेते हैं। तो देखिए, ज़्यादातर लोगों को इस दवा का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, क्योंकि जो इसके कंटेंट्स हैं वो सभी हमारी body के लिए फ़ायदेमंद हैं।
लेकिन फिर भी कुछ लोगों को माइल्ड साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि एलर्जी, जिसमें एक्जिमा, रैशेस, खुजली या हाइट शामिल है। इसके अलावा मितली और उल्टी, पेट दर्द, कब्ज़ या डायरिया जैसी समस्याएँ हो सकती हैं, जो कि समय के साथ चली भी जाती हैं। लेकिन यदि इसके सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जाए तो यदि इसे लेने के बाद बहुत तेज़ सर दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा नींद आ रही है या चक्कर आ रहे हैं या बीपी लो हो रहा है या बहुत अधिक पसीना आ रहा है या दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो रही है या गंभीर रूप से उल्टी हो रही है, उल्टी में खून आ रहा है या फिर लीवर में समस्या हो रही है तो आप इसे लेना तुरंत बंद करें और जल्दी ही अपने डॉक्टर से संपर्क भी करें। आप याद रखें कि सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स उन लोगों को ज़्यादा महसूस होंगे जिन्हें पहले से ही कोई गंभीर बीमारी है या फिर जो पहले से ही कोई दवा ले रहे हैं, जैसे कि खून को पतला करने के लिए एस्पिरिन जैसी दवाएँ। अब यदि इसकी डोज की बात की जाए तो क्योंकि एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, इसलिए इसकी डोज आपकी उम्र, वज़न और रोग की स्थिति को देखकर आपका डॉक्टर ही तय करेगा। लेकिन नॉर्मली एक दिन में केवल एक कैप्सूल पानी के साथ लिया जा सकता है। चलिए अब जानकारी लेते हैं कि किन कंडीशन में हमें इस दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए या इस दवा को लेने के दौरान हमें कौन कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग की कंडीशन में डॉक्टर की सलाह के बिना इस दवा का उपयोग बिल्कुल भी ना करें। यदि आप ड्राइविंग कर रहे हैं या ड्राइविंग करने वाले हैं, मशीनों का उपयोग करना है या फिर यदि आपको ऊंचाई पर जाना है, तब भी इस दवा का उपयोग ना करें, क्योंकि इससे चक्कर और नींद भी आ सकती है। इस दवा के साथ अल्कोहल यानी कि शराब का उपयोग तो बिल्कुल भी ना करें। इसके अलावा यदि लीवर और किडनी का कोई गंभीर रोग है या फिर आप हार्ट पेशेंट हैं और खून को पतला करने वाली यानी कि ब्लड थिनर दवाएं ले रहे हैं जैसे कि एस्प्रिन, या फिर आपके पेट में छाले हैं, तो भी इस दवा के उपयोग से पहले डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। यदि आपको इस दवा के किसी भी इंग्रेडिएंट्स, खासकर N-Acetylcysteine से एलर्जी है, तो इस दवा को बिल्कुल भी ना लें। और याद रखें कि उम्र दराज लोग बिना प्रिस्क्रिप्शन के इस दवा को बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि ये वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए बनाया जा रहा है। अब वीडियो के अंत में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि REBAGEN OTIC CAPSULE कई दवाओं के साथ रिएक्शन कर सकती है, जैसे कि एस्प्रिन या एंटीबायोटिक्स या हाई बीपी की दवाएं या डायबिटीज़ की दवाएं जैसे कि इंसुलिन। इसलिए आप यदि किसी भी तरह की दवा ले रहे हैं तो REBAGEN OTIC लेने से पहले अपने डॉक्टर को उन दवाओं के बारे में ज़रूर बता दें। दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ समाप्त करते हैं। यदि ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। And thanks for watching.